जोतिस सास्त्र में देव गुरु वड़िस्पति को सभी देवी देवताओं का गुरु कहा जाता है देव गुरु वड़िस्पति को बुध्धी और सिक्षा का कारक माना जाता है गुरुवार को वृष्पति देव की पूजा करने से धन, विद्या, मानसंबान, परतिष्ठा और कई अन्यम बनुवांचित फल के प्राप्ति होती है जोतीस गन्ना के मुताबिक साल 2023 में कुछ रासियों पर वृष्पति देव की विशेश क्रिपा रहने वाली है नए साल में इन रासियों की किस्मत चमकने वाली है साल 2023 इन रासियों के लिए एक प्रकार से वर्दान के समान साबित होने वाले है नए साल में 2023 में आर्थे किस्थिती में जबदस्त इजाफा देखने को मिल सकता है इसके साथ ही नौकरी वैपार में उन्नती देखने को मिलेगी आईए जानते हैं कि साल 2023 में किनकिन रासियों के भाग चमकने वाला है नमस्कार दोस्तों आप सभी का दर्डिवाइन सूल में बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को लाइक, सेयर और सस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले साथ ही नोटिफिकेशन बेल को विसी ही प्रिस कर लें ताकि हमारे आने वाले हर लेटिस्ट वीडियो की जानकारी आप तक ततकाली पहुंच सके दोस्तों नए साल में मेश रासी पर देव गुरु व्रिस्पति के विसी स्कृपा रहने वाली हैं गुरु का रासी परिवर्तन मेश रासी के जातकों के लिए सुब रहेगा पिछले कुछ समय से चल रही समस्या से भी राहत मिलेगी सफलता के नए नए आयाम बनेंगे कोई महतपूर्ण जम्मी दाड़ी भी मिल सकती है विद्यार्थियों को मनुकुल जो है रिजल्ट हासिल होने वाले हैं रुके वे काम पोड़े होंगे और साथ ही युवा वर्ग जो हैं उनके लिए विदेश जाने के योग भी बनेंगे घर में वातवरन सुख सांती और सोहार्थ पुन बना रहेगा जोती सांस्तर के अनुसार साल 2023 में गुरु का गोचर करक रासी वालों के पक्ष में रहेगा नए साल में 2023 में कुछ महत्पुन लापदायक यात्राएं भी होंगी भाग के और उन्नती के रास्ते प्रभल होंगे धन आगमन के नए नए सरोध आपके सामने आएंगे किसी मुश्किल कारिय में मित्रों और पडिजनों का भरपूर सहयोग मिलने वाला है प्रोपर्टी की खरीद परोप्त से जुरेवे कोई भी काम होंगे तो वो 100% पूरे होने वाले हैं पती पतनी के बीच खुसनवा रिस्ते बने रहेंगे 2023 में कन्या रासे के जातकों के सामने कुछ नई चुनाओतियां आएंगे लेकिन बड़ी सरल्ता से परिसानियों का हल भी निकल जाएगा छात्रों को परिक्षा में अनुकुल परिनाम मिलने वाले हैं किसी के साथ चल रहे विवाद भी दूर होंगे और रिस्तों में मधोरता आने वादी है आपके संपर्कों का दाइरह भी बढ़ने वाला है परिवार के साथ आप किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं साल 2023 में उरेश्पति रेव की किरपा मिलेगी और भागय का साथ भी मिलेगा जोति gracious ये गन्न के अनुसार साल 2023 में मकर रासी वालों के लिए बेहदे भागय सानी साल साबित होने वाला है नए साल में 2023 में गुरु का रासी परिवर्तन मकर वालों के लिए सांदार उपलब्धियां लेकर आ रहा है आप अपने कौसर और छमताओं का इस्तेमाल करें पिछले कुछ समय से चल रही परिसानियों से रहत मिलेगी आर्थिक इस्थिती में सुधार होगा और युवाओं को थोड़ी मेहनत करने से ही सफलता मिलने वाली है वैवाहिक जीवन में खुसहाली बने रहेगी इसके साथ ही परिवार में मातापीता से आर्थिक सहयोग प्राप्त होने वाला है दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये जानकारी आप सभी को बहुत अधिक पसंद आई होगी जानकारी पसंद आई हो तो इससे जदा से जदा से एर करना बिल्कुल ना भूले अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फेर से मिलोंगे तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों